अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NOORANI KHABAREN में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आजकल पूरी दुनिया में एक ख़तरनाक वबा फैली हुई है जिसे लोगों ने कोरोना वायरस या कोविड 19 का नाम दिया हुआ है। इस ख़तरनाक बीमारी से पूरी दुनिया में खौफ का माहौल है और चारों तरफ मौत का खौफ तारी होता जा रहा है। हम NOORANI KHABAREN की ओर से तमाम उलेमाओं से, दानिश्वरों से, कलमकारों से और तमाम ऐसे लोगों से जिनकी बात कौम के लोग बड़े इत्मीनान से सुनते भी हैं और उस पर अमल भी करते हैं कि ये तमाम लोग कौम के लोगों का हौसला बढ़ाएं और लोगों में एक उम्मीद जगाएं कि इस बीमारी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इससे पहले भी अल्लाह ने बड़ी-बड़ी ख़तरनाक बीमारियों को इस दुनिया में भेजा है, इसलिए अल्लाह से दुआ करें और अपनी इबादतों में कोई कमी ना करें और सरकार के बताए गए नियमों का पूरे तरीके से पालन करें। यहाँ पर बीमारी से डरे ना कहने का मतलब ये नहीं कि आप एहतियात न बरतें, बल्कि लोगों को सारी बातें समझाएं कि इस बीमारी से बचने के लिए आपने क्या-क्या एहतियात बरतनी है। आपको मास्क भी लगाना है, हाथ भी धोने हैं और सोशल डिस्टेंस को भी अपनाना है। इसके अलावा जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी को अपनी एहतियात के तौर पर अपनाना है। सभी बातों के बारे में समझाने का फ़र्ज़ इन्हीं उलेमाओं और दानिश्वरों का ही है। अल्लाह ताला हम सबको इस बीमारी से महफूज रखे, आमीन। नाज़रीन, एक छोटा सा वाक़या हज़रत मुफ्ती मोहम्मद अख्तर रज़ा खान ताजुसरिया रहमतुल्लाह अलैह एक बार बहुत बीमार थे और दिल्ली के एक बड़े नामी अस्पताल के icu ward में दाखिल थे। जो लोग कभी icu ward में गए हैं या उन्होंने देखा है तो उन्हें पता होगा कि वहाँ पर बड़े सीरियस मरीज़ों को ही रखा जाता है और मरीज़ के सारे शरीर पर दुनिया भर की मशीनें लगाई होती हैं और मरीज़ हिल-डुल भी नहीं सकता। तो यही हालात हज़रत tajushariya रहमतुल्लाह अलैह के थे। जब कुछ घंटों के बाद उनको होश आया तो उन्होंने नमाज़ पढ़ने के लिए कहा, तो वहाँ पर मौजूदा स्टाफ ने उन्हें कहा कि बाबा आप ऐसे ही लेटे-लेटे नमाज़ पढ़ लें, क्योंकि उनमें एक स्टाफ मुसलमान भी था। तो उन्होंने कहा कि बाबा जी आपकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए आप ऐसे ही नमाज़ पढ़ लीजिए तो बेहतर होगा। पर उन्होंने कहा कि मुझे अपनी तबीयत के बारे में पता है और मेरे शरीर में इतनी ताकत है कि मैं खड़े होकर नमाज़ पढ़ सकता हूँ।
तो दो लोग बाबा जी को सहारे से पकड़ कर लाए और मुफ्ती मोहम्मद अख्तर रज़ा खान ने जब अल्लाह अकबर कहकर नियत बांधी तो आईसीयू के वार्ड का नज़ारा देखने लायक था। वहीं उसी वार्ड में एक 25 साल का नौजवान भी दाखिल था और उसके पास उसकी माँ भी मौजूद थी। ये लड़का था तो इंडियन, पर उसकी तरबियत विदेश में हुई थी और ये लड़का जीने की सारी उम्मीदें छोड़ चुका था और उसको लगता था कि अब वो ठीक नहीं हो पाएगा। पर जब उसने बाबा जी का हौसला देखा और बाबा जी को नमाज़ पढ़ते देखा तो उसने अपनी माँ से बाबा जी के बारे में जानकारी ली और जब उस लड़के को पता चला कि ये कोई मामूली शख्स नहीं है बल्कि अल्लाह के बहुत बड़े वली हैं, तो अपनी माँ से उसने कहा, माँ मुझे बिठा दो। और जब बाबा जी नमाज़ पढ़कर चले गए तो अपनी माँ से कहा कि माँ, क्यों ना मैं उस जगह का बोशा ले लूँ जहाँ पर इस अल्लाह के वली ने सजदा किया। और उस नौजवान लड़के ने उस जगह का बोशा लिया और बाबा जी के अस्पताल से जाने के बाद कुछ दिनों के बाद अल्लाह के करम से वो लड़का भी बिल्कुल ठीक हो गया। बाबा जी की हिम्मत और अल्लाह पर यकीन को देखकर उस नौजवान में भी जीने की आरज़ू जागी और अल्लाह ने उसे भी तंदुरुस्ती अता फरमा दी और उस नौजवान की ज़िंदगी ही बदल गई। इसलिए नाज़रीन, हम सबको हर बीमारी का हिम्मत के साथ मुकाबला करना चाहिए और हमें अपने अल्लाह को हर हाल में याद करना चाहिए और हमेशा उसका शुक्र अता करते रहना चाहिए। हम भी अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें और आप सबको तमाम बीमारियों से महफूज रखे, आमीन। नाज़रीन, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अपने जानने और मिलने वाले लोगों को शेयर करें ताकि वो भी बीमारी का डट कर सामना कर सकें। नाज़रीन, अगर आप हमारे चैनल NOORANI KHABAREN पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। साथ ही अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं या आपकी हमसे कोई शिकायत है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल मत भूलिए। हमें आपके सुझावों का इंतज़ार रहता है और हमें अपने अंदर सुधार करने के लिए आपकी शिकायतों की भी बहुत ज़रूरत है। अल्लाह हाफिज़।